काम नहीं ने बंकर से आदेश दे दिया है कि इरान दो लाख मिसाइलों और रॉकेट से इसराइल पर हमला करें इरान इतनी बुरी तरह से बुखला गया है कि उसने 57 मुस्लिम देशों से अपील की है कि वो इसराइल से जंग को तयार हो जाए इधर प्रधान मंतरी नेतन याहू ने साफ कह दिया है कि अगर इरान ने हमला किया तो इरान में ऐसी कोई जगा नहीं होगी जहाँ इसराइली हमले ना करें इरान का एलान अब जंग लड़ेंगे 57 मुस्लिम देश 32 साल तक हिजबुल्ला का चीफ रहा 64 साल का हसन नसलला मारा जा चुका है लेवनान से लेकर इरान तक नसलला की मौत पर 5 दिन तक न मातम मनाया जा रहा है इस बीच इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई को गुप बंकर में पहुचा दिया गया है इरान को डर है कि नितन्याओ के नियू ओडर आपरेशन के तहट का इसराइली सेना इरान के सुप्रीम लीडर खामनेई को भी नरसलला की तरह मार सकती है हालात ये हो गए है कि इरान ने अब इसलाम के नाम पर मुस्लिम काट खेलने की कोशिश की है इरान अब पूरे मिडल इस्ट और अरव वल्ड में ये डर पैदा करने की कोशिश कर रहा है कि आज इसराइल हिल्बला को तवा कर रहा है कल इरान को बरबात करेगा और फिर किसी और मुस्लिम देश को इसराइली सेना तवा करेगी इसलिए बहतर है कि सबी सतावन मुस्लिम देश मिलकर इसराइल से जंग में मकाबला करें लेकिन सवाल उड़ता है कि क्या सतावन मुस्लिम देश मिलकर इज़ायल पर हमला करने की हिम्बत दिखा सकते हैं लमन शहादत जायाई बज़र्गी हैस वली हीच खलली दर मुगावमत इज़ाद नखाहत करत हमतुरी की शहादत दबीर कुल गबली हिज़ब लाँ शहीद से दबस मुस्लिम हम आपको हमाज हिज़ब लाहूती और इरान से जुड़ी इस ख़वर में ऐसे हैरान और दिल्चस्ट करने वाली जानकारी देने जा रहे हैं जहाँ आपको पता चलेगा कि इसराइल ने कैसे जवर्दस्ट हमलों से लेकर इरान के इसलामिक जंग की धजियां उड़ा कर रग दी है हिज़ब लाँ चीव नसल्ला के मारे जाने के बाद से इरान हिज़ब लाँ की बुरी तरह से किरिकिरी हो रही है हिजब लाँ चीव हसन रसल्ला की लाश हमला होने के 20 घंटे बाद मिल पाई है तब जाकर हिजब लाँ ने उसकी मौत की पुस्ती की है इसराइली फाइटर जेट ने 80 टन बमों से धमाके किये थे जिसकी वजा से लाशों के चीतरे उड़ गए थे इधर इसराइल ने महें 10 दिन के अंदर ही इतने जबरदस हवाई हमले किये है कि हिजब लाँ चीव से लेकर हिजब लाँ के 17 टॉप कमांडर मारे जा चुके है हालात ये हो गए है कि घातक और लंबी दूरी मिसाइलों से इसराइल पर हमला करने का प्लैन पूरी तरह से तवा हो गया है दावा किया जरा है कि नरसला के 7 सार इरान की आया जीसी का टिप्टी कमांडर अबार निलफो रूसन और हिजब लाँ के कम से कमांडर मौके पर ही मारे गए है हालात ये हो गए है कि हिजब लाँ के पास रॉकेट मिसाइल डोन भरे पड़े हैं लेकिन कोई जायल पर हमला करने का आदेश देने वाला नहीं बचा है इसराइल ने गाजा जंग से सवक लेकर हिजब लाँ के खिलाब एक फॉर्मला खूब इस्तिमाल किया है जनरल मारो जंग जीतो कमांडर मारो को हराम मचाओ इसराइल ने हिजब लाँ के टॉप कमांडरों को मार कर संगंटन के मनोवल को तोड़ कर रख दिया है इस जाहिल ने सबसे पहले हिजबुला के अजीज यूनिट के कमांडर मुहमद नसर को धेर किया इसके बार नसर यूनिट के कमांडर समी तालिव अब्दुल्ला को मार गिराया रॉकेट और मिसाइल डिवीजन के कमांडर इबराहिम कुवेसी को बेरूत में मारा इस जाहिल पर रॉकेट बरसाने वाले कमांडर अब्राहिम मुहमद को मार कर इस जाहिल ने हिजबुल्ला के हवाई हमलों की च्छमता को सीमित कर दिया इसके बार राजवान फोर्स के कमांडर इबराहिम अकील को मारा उससे पहले रजडनितिंगी इनिट के प्रमुक फुहास शुकर को बेरूत में ढेर किया असराइल पर हमला हिजबुल्ह के दक्षिनि फ्रेंट से हो रहा था सबसे पहले इसराइल ऐसी फ्रेंट के प्रमुक अली कराकी को मौत के घाट उता रहा उसकी मौत की वया से इसराइल पर हजबुला की हमलों में भारी कमी आई इसके बाद कमांडर विस्तम अलतवील को मार गिराया राज़वान फोर्ट को टेनिंग देने वाले अबू हसन समीर को मौत की नीच सुलाया इसराइल पर निगरानी करने वाले एरियल यूनिक के कमांडर मौमद हुसेन को मार कर इसराइल ने संगठन की तागत को बेहत कमजोर कर दिया 27 सितंबर को इसराइल ने बेरूत में हजबुला के सरगना हसन रसल्ला को मार कर हजबुला की कमर तोड़ कर रख दी है अब ऐसे हालात में रान क्या इसराइल से हजबुला चीफ की मौत का बदला लेने की हमद चुटा पाएगा ये अपने आप में बड़ा सवाल है